हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू निट्यावेस तो आज इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं पार्ट थर्टीन हम चोसर के केंटरबरी टेल्स का प्रोलोग पड़ रहे हैं लाइन टो लाइन और हम आज करने वाले हैं डिसकुस पार्सन के करेक्टर के बारे में यह चोसर हैं वो पार्सन के करेक्टर के बारे में पताते हैं और पार्सन का करेक्टर नाइट के करेक्टर की तरही एक आइडियल करेक्टर है और इसमें चोसर कोई भी कमेंट या सटायर का यूज नहीं करते वो इसमें एक रियल जो आइडियल जो व्यक्ति होता है एक आइड से ईक चैत्र पार्शन एक माट्रीस पार्शन होता है जो पादिर प्रशन ज़ो द्रम का परिशार करते हैं पूनने इन वर महतों था य। हमें को था बातम है उसकी क्यालति पता लगी कि वह द्रम्लम को पार्शन पार्शन पाद्री Стथ और एक पूर व्यक्ति है वो मतलब फाइनेंशली उसकी कंडिशन जादा अच्छी नहीं है लेकिन चोसर कहते हैं कि लेकिन वो अपने विचारों से और अपने काम में भहुती धनी है मतलब कि वो अच्छे काम करता है और उसके विचार भी काफी पवित्र है और इसलिए उसके पास ये अमीरी है और वो एक लेंड मैन है मतलब कि एक अच्छा समझदार व्यक्ति है ग्यानवान व्यक्ति है एक लर्क जो क्रिस्ट के वेद वाक्य गोस्पल होता है वेद वाक्य धरम के अंदर लिखे जो वचन वाक्य होते हैं जो धरम की शिक्षाएं है उनकी बात की गई है गोस्पल उनको बोला गया है कि वो जो क्रिस्ट के वेद वाक्य है उनको रियली मतलब वास्तव में वो उनको प्रीच करने मतलब उनको सुनाने के वो काबिल है डिवोटली इस पैरिशनर्स वोडी टीच और वो अपने पैरिशनर्स जो उसके पास सुनने के लिए आते है जो धरम का संदेश सुने के ल लगन से बड़ी ही समर्पित भाव से वो उनको सुनाता है धरम के जो टीचिंस है उनको वो अपने सिखाता है बैनिंग ही वस एंड वॉन्डरस डिलिगेंट यहां पे भी उसकी क्वालिटी बताएगी है बनेंग होता है उदार व्यक्तितों कि उस वो बड़ा ही उदार व्य बाव कवेती है पेशेंट इन एडवर्स टाइम एंड वेल कंटेंट और एडवर्स मतलब जब भी जिवन में विप्रीच समय आता है कठिन परिस्थिति आती है तो उस उसमय वो बड़े ही पैशेंट मतलब धेरे से काम लेता है और वेल कंटेंट और बड़ी ही समजदारी situations को handle करता है as he was off time proven जिसे कि उन्होंने अपनी जीवन में जब भी ऐसा समय आया है ऐसे समयों में इसने अपनी quality को उसने prove किया है always bleed और वो हमेशा जिन्दा दिल सभाव का एक व्यक्ति है he was right law to curse to get a teeth और वो किसी को भी teeth होता है दसवों भाग कोई भी जो हम earning करते हैं जो religious teachings होती है जो religious teachings है हमारी किसी भी धरम की उसमें क्या बोला गया है कि जो हमारी earning है जो भी हम कमाते हैं उसका दसवा भाग हमें दान करना चाहिए दीन दुखियों की मदद में लगाना चाहिए तो teeth हुसी को बोला है और यहां पे लोथ होता है अन्यचुक कि यहां पे जो सर बोलना चाह रहे हैं कि अगर कोई भी अपनी कमाई का दसवा हिस्सा नहीं देता है या मतलब अपना जो दसवा हिस्सादान नहीं करता है तो वो किसी को भी बुरा नहीं कहता किसी को भी कुछ भी गल्द कहने का वो इच्छुक नहीं है वाने इच्छुक है और किसी का भी धन भी लेने का इच्छुक नहीं है बलकि वो किसी से लेता नहीं है बलकि वो तो देता है अगर किसी को जरुट है उसके पूर परिशनर्स जो गरीब जो वेक्ति उसके धार्मिक जो टीचिंग्स उनको सुनने आती हैं परिशनर्स उन्हें अगर किसी चीज़ की पैसे की या हल्प की जरुट है तो वो अपनी शम्ता के अनुसार उनकी मदद करता है part of his income, even of his goods वो अपनी income का भी कुछ हिसा दान में करता है लोगों की मदद में लगाता है even of his goods और अपने सामान को भी मदद करने के लिए दूसरों को दे देता है enough with little colored all his moats white was his parish house for ascender चोसर बोलते हैं white was his parish parish होता है एक छेतर जो जिस छेतर में जिस area में वो अपनी teachings देता है, जिस area में वो काम करता है, लोगों के धार्मिक कामों को करता है, उस area के बारे बताया गया है कि उसका जो धार्मिक छेतरा वो काफी बड़ा है मतलब जहां जिस area में क्योंकि church के अंदर जो medieval time के अंदर जो society होती थी English society, वो उसके अंदर जो ये preachers होते थे जो church की teachings को spread करते थे उनके areas divide होते थे तो इनका जो area है जो इनको मिला हुआ है जिसमें ने religious activities करनी है और religious preachings ये teachings देनी है लोगों को तो उनके उसके area के बारे में बात हो रही है कि इनका जो area वो काफी बड़ा है वाइड है houses पा असेंडर और जो घर है वो काफी अलग अलग दूर दूर है but never did he fail लेकिन वो कभी भी अपने काम को करने में या लोगों की वहां जाकर उनके घर जाकर मदद करने में कभी भी fail नहीं हुए पीछे नियटे for rain और चाहे बरसात हो चाहे तुफान हो इन सिकनेस चाहे बिमार हो और इन सिन चाहे कोई बुरे वक्ति या उनके बादा डाले और एनिस्टेरिया कोई भी परिस्तिती हो to visit to the farthest वो दूर तक भी गए हैं अपने डूटी को पूरा करने के लिए small and great small and great से याँ पर मतलब है small मतलब जो poor व्यक्ति होती है society में poor people और great जो rich people है society में उनके बारे में बताए कि चाहे कोई गरीब है चाहे अमीर है वो सब के पास दूर तक भी अपने डूटी को पूरा करने के लिए गए है going a foot वो पैदल जाते हैं and in his hand और उनके हाथ में क्या रहती है a stave a stave होती है लंबी लाठी कि अपने हाथ में एक लंबी लाठी लिए वो पैदल ही दूर तक भी लोगों के घरों में जाते हैं और वो ये भेदबाव नहीं करते कि वो जिन लोगों की मदद करने चारे वो गरीब है या अमीर है this fine example to his flock he gave और flock मतलब कि जो लोगों का समुझ जो है इनका उनको ये बड़ा ही अच्छा उधारन ये परस्तूत करते हैं that first he wrote and afterward he told कि पहले वो खुद अजमाते हैं पहले वो खुद धरम की शिक्षा पर अमल करते हैं and afterward he told और उसके बाद वो दूसरों को धरम की शिक्षा देते हैं out of the gospel then that text he caught and this figure he added there unto that if gold rust what shall poor iron do यहाँ पर कहते हैं out of the gospel gospel मैंने बतायता है कि वेदबा के या जो religious teachings होती है उनको बोला जाता है कि जो इन्होंने जो religious text पढ़े हैं उससे उन्होंने एक बात को एक वाक्य को इन्होंने बड़ी अच्छे से अपने जीवन में पकड़ा है and this figure he added there unto और उसके अंदर इन्होंने अपना ये sentence या अपना ये thought या वाक्य जोड दिया है that क्या जोड दिया है if gold rust अगर सोने को ही जंग लग जाएगा अगर सोने के जंग लग जाएगा then what shall poor iron do तो जो iron है वो क्या करेगा उसका क्या हाल होगा अगर यहां पर इनकी जो कहने का मतलब है ये line बड़ी ही important है और ये line है ये line भी जो canterbury tales है उसके इस work को काफी famous भी बनाती है कि if gold rust अगर सोने के ही जंग लग जाएगा तो लोहे का क्या हाल होगा कि यहां पर example है कि अगर धरम पर चलने वाले अच्छे विक्ति ही बुराई का राद ले लेंगे तो जो कसाधारन विक्ति है उनका क्या होगा और फिर क्या अच्छे रह जाएगा एक साधारन विक्ति अगर लाल सा में डूब जाता है और यह बड़े ही शरम की बात है अगर एक पादरी इस तरह के विचार रगता है और यहां पर जो शिटी शिपर्ड है एक वर्थलेस कि एक जो शिपर्ड होता है भेड़ो को पालने वाला कि एक जो भेड़ो को पालने वाला है अगर वही काम करने के लाइक नहीं है वही उसको क्यालिटी नहीं उसके अंदर की भेड़ो को कैसे पाला जाए और कैसे उनको साफसोतर अच्छा रखे जाए उसी तरह से प्रिस्ट होता है वो भी मतलब जैसे एक जो भेड़ पालने वाला भेड़ो की संभाल करता है उनको देखबाल करता है उसी तरह जो प्रिस्ट होता है वो सोसाइटी में लोगों की देखबाल करता है उनको गलत रस्ते पर चलने से रोकता है उनको सही रा दिखात और अगर वो खुद साफ नहीं होगा अगर खुद अच्छा नहीं होगा तो उसके जो फॉलोवर हैं जो उसको फॉलो करते हैं जो फ्लॉक हैं वो कैसे रहेंगे और चोसर बोलते हैं कि उसने अपने बेनिफिट के लिए या अपने फाइनेशिल बेनिफिट के लिए कभी भी अपने एरिया के जो लोग हैं उनको कभी भी उसने उनको कभी वो छोड़ कर नहीं गया उनको कभी भी अंदेखा उसने नहीं किया उनको संभाल उसने रखिया है leaving his flock to flunder in the mire इस line का मतलब होता है कि अपने जो flock है अपने जो लोग है उनको ऐसे ही बुराई के दलदल में डूबने के लिए उसने कभी नहीं छोड़ा and ran to London up to the old St. Pauls to get himself a chantry there for souls यहां पर चोसर बोलते हैं और उन अपने area के लोगों को छोड़ करके वो कभी भी लंदन की तरफ नहीं गया लंदन नहीं गया कहां पर old St. Pauls के जो चर्च है वहां पर नहीं गया क्योंकि वहां पर क्या होता है कि जो पादरी लोग होते हैं टाइम टू टाइम जाते हैं और वहां जाकर के medieval time के अंदर उस समय की बात हो रही है उसे मैं वो जाते थे और वहां पर जाकर के वो लोग religious teachings जो थी वो लोगों को सुनाते थे और लोगों को माफी देते थे उनके evils के बारे में सुन करके और इससे उनको पैसा मिलता था और पैसे के लिए वो लोग वहां पर जाते थे और उनको सुक्स्विधाई भी मिलती थी लेकिन चोसर कहते हैं कि ये एक आइडियल ये पार्सन है और ये कभी भी अपने लोगों को अकेला छोड़ करके वहाँ पर नहीं गए बलकि ये हमेशा अपने एरिया में रहते हैं क्योंकि ये लोगों के घर जाते हैं उनको धार्मि क्षिक्षा देते हैं और कोई भी अपने गुना स्रीकार करता है तो ये उसकी सुनते हैं तो इस तरह से इन्हों ने ये मानते हैं कि ये अपने जो लोग हैं उनको ये इस तरह से अकेला नहीं छोड़ सकते वरना वो बुराई के रस्ते पर निकल जाएंगे nor in some brotherhood did he withhold but dealt at home and kept so well the fall that never wolf could make his plans miscarry चोसरी नाइन्स में बोलते हैं कि वो अपने जो एरिया अपना जो घर है वहाँ पर ही हमेशा रहते हैं और अपनी जो पकड़ है जो लोगों के उपर जो ये धरम की शिक्षा देते हैं उन पर ये अपना जो होल्ड है वो अच्छे से ये बना के रखते हैं लोगों का ध्य रखते हूं को धार्मिक शिक्षा देते रहते हैं that never wolf could make his plans miscarry ताकि कोई भी जो दूरत वेक्ती है या कोई भी गुराई पे चलने वाले जो वेक्ती है वो उनके अपने plans को वहां पे execute ना कर सके लोगों को बर्मित ना कर सके लोगों को गलतरा पर ला ले जा सके और उन्हों ने उनके बारे में जो पार्सन है उनके बारे में चोसर ने ये लाइन बोली है कि वो एक शिपर्ड है एक शिपर्ड की तरह है एक मरसेनरी की तरह नहीं है मरसेनरी होते हैं जो पैसे कमाने वाले लोग होते हैं चोसर बोलते हैं कि वो पैसा कमाने वाला व्यक्ति नहीं है बलकि वो एक शिपर्ड है जो हमेशा अपने फॉल्क जो अपने शिप्स हैं उनकी बड़े अच्छे से देखवाल करता है यहां पर उनकी और के बारे में चोसर बोलते हैं कि उसके वो इतना ज्यादा पवित्र है अपने काम में विचारों में और इतना विच्छियस मतलब गुनों वाला विक्ति है गुनवान है कि वो जो विक्ति जो पापी लोग उसके पास आते हैं उनके पड़ती न यह तो वो ज्यादा सकत वहवार करता है नहीं उनको ख्लाफ को सकत बोलता है और नहीं उनको ज्यादा उदार उनके लिए बोलता है but in all teachings prudent and banning बलकि वो अपनी सारी teachings में prudent होता सावधान वो काफी सावधान रहता है and banning उदार वेवार वो सब के साथ करता है to lead folk into heaven but by stress of good example was his busyness और चोसरी लाइन में बोलते हैं कि वो क्या समझता है वो क्या सोच करके अपना काम अच्छे से करता है पुरी मांदारी से करता है to lead folk into heaven वो ये समझता है कि गोड की तरफ से उसकी ये duty लगाई गई है कि उसे जो folk लोगों का समूँ जो उसके पास आता है धरम की शिक्षा लेने के लिए उनको उसे उन लोगों को उसने lead करना है मतलब उनको दिशा निर्देश देने है उनको उसे heaven की तरफ लेके जाना है और ये उसको गोड की तरफ से लगाई गई duty है और ये ही उसके ये ही एक अच्छा example है इसी विचार के कान वो हमेशा busy रहता है अपने काम में और अपने काम को पूरी मानदारी से करता है अब यहाँ पे चोसर उसकी एक और प्यालिटी के बारे में बताते हैं और चोसर कहते हैं कि अगर कोई sinful व्यक्ति अगर कोई पापी या पाप करने वाला व्यक्ति अगर कोई obstinate होता है जिद्धी हो जाए अगर वो अपने जो बुरे करम है उन पर अड़ा रहे उनको छोड़े ना बुराईयों को be who it might फिर चाहे फिर वो कोई भी हो high ही हो और low estate चाहे फिर वो high class से बिलोंग करता हो चाहे वो low estate से बिलोंग करता हो उसको वो अच्छे से शापली उसको तेज आवाज में डांट करके वो उसे समझाते हैं there is no way better priest और वो चोसर बोलते हैं कि इन से ज़्यादा अच्छा प्रिस शायद ही कोई होगा शायद ही कोई कहीं होगा he has no thirst for pomp and reverence यह जो प्रिस्ट है इनके इन्हें कोई भी प्यास नहीं है मतलब एक तरह से कहते हैं इच्छा ही हो ना इन्हें कोई भी इच्छा नहीं है pomp and reverence मतलब कि जो होती है ना परसिद्धी पाने की या फिर धन्दोलत पाने की ऐसी इनकी कोई भी इच्छा ही इन्हें नहीं है ना इसी कोई इन्हें भूक है nor made himself a special spiced conscious और ना इनकी ये इच्छा है कि अपने आपको special दिखाएं या फिर अपने आपको कुछ अलग इनको सम्मान मिले ऐसी इनकी कोई इच्छा ही नहीं है but Christ own Lord and his apostle 12 he taught जो ये Christ के जो teachings हैं और उनके apostles होते हैं उनके 12 apostles हैं Christ के जिनमें इन्होंने अपनी life से related इन्होंने teachings दी है examples दे करके Christ ने तो ये बोलते हैं कि जो इनके 12 apostles है Christ के और जो Christ की teaching है उसको ये दूसरों को पढ़ाते है but first he followed it himself लेकिन उन लोगों को पढ़ाने से पहले वो खुद उसकी उपर अमल करते हैं खुद उसकी उपर चल करके देखते हैं और फिर लोगों को वैसे चलने की शिक्षा देते हैं तो इस तरह से ये person का character था जो चोशर ने depict किया और ये knight के character की तरह एक ideal character है तो इसे हमने discuss किया तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में Till then keep practicing, thank you